सभी शिक्षक और शिक्षिका का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने करंट हेवन के सुपर टेट के क्वेश्चन सीरीज में। यह है दोस्तों सातवां क्वेश्चन सीरीज है, जिसमें हम लोग आज पढ़ेंगे प्राचीन इतिहास से रिलेटेड, जिसमें देखेंगे जैन धर्म के बारे में। पंद्रह क्वेश्चन डेली आते हैं। यह सेशन डेली सुबह सात बजे लाया जाता है, जिससे कि आपके आगामी एग्जाम जो सुपर टेट की एग्जाम है और फिर अन्य एग्जाम में भी बैठना चाहते हैं तो आप बूस्ट हो सकें। इस एकमात्र सेशन से जो कि रैंडमली आता है ज्योग्राफी, पॉलिटी और हिस्ट्री, इससे आप साठ नंबर कवर करेंगे सुपर टेट में। तो तैयार हो जाएं अभी से, जिससे आप आसानी से क्लियर कर सकें। तो चलिए आज हम देखेंगे और इसका PDF आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, टेलीग्राम आप ज्वाइन कर लीजिए। पहला क्वेश्चन, इनमें से कौन सा जैन दर्शन से संबंध नहीं रखता है? जैन दर्शन से संबंध नहीं रखने वाला इसमें से कौन सा ऑप्शन है, यह बताना है आपको। बता देंगे इसमें न्यायवाद। न्यायवाद जो है जैन दर्शन से संबंध नहीं रखता है। न्यायवाद का जैन दर्शन से कोई संबंध नहीं है। न्यायवाद का प्रतिपादन गौतम मुनि ने किया था, इस बात को याद रखना है। और जो स्यारवाद दिया है, सॉरी स्यादवाद जो ऊपर दिया गया है, इसका संबंध जैन दर्शन से है, याद रखेंगे। जो यहाँ पर न्यायवाद है, इसका जो एक तरह से संबंध है, एक तरह से गौतम मुनि से है। इन गौतम मुनि ने ही प्रतिपादन किया था। जो स्यादवाद है पहले नंबर पर है, उसका जो संबंध है जैन दर्शन से है। इसे हम अनेकवान अनेकांतवाद के नाम से भी जानते हैं। इस तरह याद रखना, अनेकांतवाद और स्यादवाद दोनों एक ही हैं। इसके तहत किसी भी सांसारिक वस्तु को न तो पूर्णतः स्वीकार किया गया है और न ही अस्वीकार किया गया है। जो स्यादवाद है और अनेकांतवाद है, इन दोनों के तहत। इस तरह याद रखेंगे। पहले प्रश्न का जो राइट आंसर है वह है आपका न्यायवाद। चलिए दूसरे प्रश्न की तरफ चलते हैं। जैन परंपरा के अनुसार पहले तीर्थंकर तीर्थंकर कौन थे? तो आपको पता है जो पहले तीर्थंकर थे उनका नाम था ऋषभदेव। ऋषभदेव पहले तीर्थंकर हुआ करते थे, हुआ होते हैं। अभी चौबीस तीर्थंकर पूरे के पूरे हैं, हम सभी का नाम अभी आपके सामने रखते हैं। तो इसका राइट आंसर पहला क्या होगा, दूसरे का होगा ऋषभदेव। अच्छा, जैन परंपरा के अनुसार पहले तीर्थंकर तो ऋषभदेव हो गए, और ऋषभदेव को जैन धर्म का संस्थापक भी कहा जाता है। और ऋषभदेव का जो जन्म हुआ था अयोध्या, जो आज का आपने सुना होगा, जो कि फैजाबाद था पहले, अयोध्या, अयोध्या के मतलब पूरा फैजाबाद अयोध्या के नाम से जाना गया अब जाके। तो अयोध्या के सूर्य कुल में हुआ था। ऋषभदेव का प्रतीक चिन्ह सांड था, यह इस बात को याद रखेंगे। ऋषभदेव का प्रतीक चिन्ह सांड था। जो आपके लास्ट में चौबीसवें तीर्थंकर थे महावीर स्वामी, उनके जो एक तरह से प्रतीक चिन्ह था उनका शेर था। तो हम सारे के सारे आपको क्रम से बताते हैं चौबीसवें तीर्थंकर, लिख लीजिएगा। पहला ऋषभदेव, दूसरा अजीतनाथ, तीसरा संभवनाथ, चौथा अभिनंदन और पांचवा सुमितनाथ, पद्म प्रभु, सुपार्श्वनाथ, चंद्र प्रभु, पुष्पदंत, यह थे नौवें नंबर के। दसवें नंबर के शीतलनाथ, ग्यारहवें नंबर के श्रेयांसनाथ, वासु पूज्य, इतना बहुत है। इसके बाद हम बात करें तेईसवें नंबर के, तो याद रखना तेईसवें नंबर के पार्श्वनाथ थे, जो कि काशी घराने से थे, यानी कि बनारस के रहते, बनारस के थे। और जो चौबीसवें के थे वो महावीर स्वामी थे। इस बात को याद रखना है। यह जो आपसे बहुत बार पूछा जाता है, इस वजह से हमने बताया। इस बात को आप याद रखेंगे, जो कि बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। तेईसवां, चौबीसवां और ऊपर से पांच, यानी ऋषभदेव, अजीतनाथ, सुमितनाथ, सॉरी ऋषभदेव, अजीतनाथ, संभवनाथ, अभिनंदननाथ और सुमितनाथ, इस तरह से पांच आपको याद रखना है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं दोस्तों।
निम्न में, निम्न को मिलान करना है, यहाँ पर हम ऐसे ही रख दिए, आप मिलान कर दीजिए, इसका राइट आंसर आपको पता चल जाएगा। देखिए जो कुंडल ग्राम था, कुंडल ग्राम में तो महावीर जी का जन्म हुआ था। महावीर जी का जो जन्म हुआ था, अच्छा कब हुआ था बता देंगे, 540 ईसा पूर्व में हुआ था, 540 ईसा पूर्व में हुआ था। यह लिच्छवी घराने के थे, यानी कि इनकी जो कुल था वह लिच्छवी थे, याद रखेंगे साथी। इसके बाद पाटलिपुत्र में इनके साथ क्या हुआ था, तो बताएंगे पाटलिपुत्र में जो इनके साथ हुआ था मित्रों, पाटलिपुत्र में यह कह लीजिए कि इनका एक तरह से संगीत का जो प्रथम जैन संगीत था उसका आयोजन किया गया था। ये कब किया गया था? 322 ईसा पूर्व में, सॉरी इस हाँ ईसा पूर्व में, यानी कि पाटलिपुत्र में जो प्रथम संगीत, प्रथम जैन सभा था उसका आयोजन हुआ था। कब हुआ था? 322 ईसा पूर्व में हुआ था, इस बात को याद रखना है, ठीक है ना। इसके बाद आ जाते हैं जो द्वितीय जैन सम, जैन संगीत था वह कब हुआ था भाई, वो कहाँ हुआ था? तो बता देंगे जो द्वितीय वाला था वह तो वल्लभी में हुआ था। द्वितीय कहाँ हुआ था? वल्लभी में हुआ था, इस बात को याद रखना है। द्वितीय का सीधा सीधा मिलान कर दीजिए। यह कब हुआ था? अच्छा द्वितीय वाला तो बताएंगे पाँच सौ सॉरी दो सौ अंठानवे, दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व में हुआ था। और बच गया जुम्भिक ग्राम। जुम्भिक ग्राम में कैवल्य की प्राप्ति हुई थी हमारे हमारे एक तरह से महावीर स्वामी जी को। वह कब इनका कैवल्य की प्राप्ति हुई थी तो बताएंगे कब हुआ था, फटाफट बता दीजिए। आयोजन का समय 512 ईस्वी माना गया था। बाद में इसका जो है ना, बताइए फटाफट बता दीजिए कब हुआ था, यानी कि उनका डेथ कब हुआ था। उन्हें कैवल्य की प्राप्ति बोलते हैं, याद रखना। जैसे महापरिनिर्वाण बोलते हैं बौद्ध जी को, बौद्ध धर्म का, बौद्ध जी का जब मृत्यु हुआ था, उसी तरह जब इनकी मृत्यु होती है महा महावीर स्वामी जी का, तो उनको बोलते हैं कैवल्य की प्राप्ति हो गई, ठीक है। कहाँ हुआ था? जुम्भिक ग्राम, जुम्भिक ग्राम याद रखना है। अच्छा जुम्भिक ग्राम कहाँ पर पड़ता है भाई? तो बता देंगे रिजुपालिका नदी के तट पर पड़ता है। अच्छा रिजुपालिका नदी किस राज्य में है? फटाफट भग दीजिए तो देख लेते हैं, कुछ सर्च करके भी लिखा करिए आप लोग। चलिए चौथे नंबर का प्रश्न, इनमें से कौन सा सबसे पुराना जैन ग्रंथ कहा जाता है? तो भाई चौदह, चौदह पूर्व करके है ना, चौदह पूर्व, यही सबसे पुराना जैन ग्रंथ है, याद रखना है, सबसे पुराना जैन ग्रंथ इसको माना जाता है। और द्वितीय जैन संगति के जो अध्यक्षता किए थे वह दविर्धि क्षमाश्रमण किए थे, याद रखना, थोड़ा नाम डिफिकल्ट है। दविर्धि हम लिख देते हैं नाम, दवर्धि, दवर्धि, दवर्धि क्षमा, क्षमा, क्षमा श्रमण, श्रमण, श्रमण यह थे। इन्होंने एक तरह से द्वितीय जो बौद्ध संगीति थी जो कि 322 ईसा पूर्व में पाटलिपुत्र में हुआ था, उसका आयोजन मतलब एक तरह से अध्यक्षता इन्होंने किया था, है ना। नहीं पहले वाले नहीं, दूसरे वाले दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व वाला, दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व वाला इन्होंने किया था, याद रखेंगे इस बात को, जो कि कहाँ पर हुआ था? वल्लभी में हुआ था, है ना। इसके बाद अगर बात करें दोस्तों आगे इसी जैन संगति में जो आपके दूसरी जैन संगति थी, इसी में एक तरह से कह लीजिए चौदह पूर्व जो ग्रंथ था इसको क्या माना गया था? सबसे पुराना जैन ग्रंथ माना गया था। और इसमें ही अगर बात करें इसी जैन संगति के समय जैन ग्रंथों को अंतिम रूप से संकलित एवं लिपिबद्ध किया गया था, ये बात को भी याद रखेंगे आप। चलिए नेक्स्ट, महावीर तीर्थंकर का तीर्थंकर कौन से नंबर के थे? जैसे सबको पता है भाई चौबीसवें नंबर के थे, बता दीजिए ट्वेंटी फोर्थ नंबर के थे यहाँ, है ना। इस बात को याद रखना। इनका वास्तविक संस्थापक, इनको एक तरह से जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है। अभी आगे दिखाएंगे एक तरह से इन्होंने पांच मूल मूल निकाय में से एक इन्होंने लास्ट में ब्रह्म एक तरह से होता है ना कि हम उम्र भर शादी नहीं करेंगे, है ना, इस तरह के एक तरह से ब्रह्मचर्य का जो पालन था इनके द्वारा ही स्टार्ट किया गया। इस बात को याद रखें, चार पहले से उसमें था और जो पाँचवें नंबर का था इन्होंने जोड़ा, जैसे अहिंसा हो गया, अस्तेय, अपरिग्रह, उसी तरह ब्रह्मचर्य है, तो ब्रह्मचर्य पाँचवें नंबर का इन्होंने इसमें ऐड कराया। तो अभी हम आगे देखते हैं, चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। जैनों में दिगंबर और श्वेतांबर अलगाव कब हुआ, है ना मित्र? अगर कहा जाता है जब एक दिन एक ऐसा आता है दिन आता है कि जब अकाल पड़ जाता है कर्नाटक में, है ना, सॉरी जहाँ पे लोग रहते थे वहाँ पे अकाल पड़ता है, तो बोला जाता है कि जो दिगंबर समाज थे, दिगंबर और श्वेतांबर ये अलग अलग हो जाते हैं। दिगंबर के रखवाले कोई और हो जाते हैं और श्वेतांबर के कोई और नेता, मतलब दिगंबर का कोई और नेता हो जाता है और श्वेतांबर का कोई और नेता हो जाता है। इस तरह से यह बट जाता है पूरा का पूरा, दोनों बट जाते हैं आपस में, है ना, दोनों बट जाते हैं। इस बात को आप याद रखेंगे। बटने के बाद अब देखिए यहाँ पे क्या होता है, जब एक लोग चले आते हैं, एक पूरा एक तरह से कौम, एक ग्रुप पूरा उठ के चला आता है कर्नाटक, और जहाँ पे पहले हमारे जैन मुनि रहा करते थे वहाँ पर रह जाते हैं केवल और केवल श्वेतांबर। तो श्वेतांबर मतलब वहाँ पे रह गए, अकाल जब खत्म हो जाता है, जब यहाँ से कर्नाटक वाले जो आए रहते हैं दिगंबर, दिगंबर का जो नेता था कौन थे बता देंगे, यहाँ के भद्रबाहु, भद्रबाहु दिगंबर के नेता थे, और श्वेतांबर के कौन थे, स्थूल भाव थे। तो स्थूल भाव की अध्यक्षता वाले जितने भी नेता, नेता के संपर्क में, मतलब उससे सम, उनके संपर्क में जितने भी जैन मुनि रहते हैं वे श्वेत वस्त्र धारण करने लगते हैं। लेकिन जब दिगंबर वहाँ से, यहाँ से कर्नाटक में जब अकाल, मतलब यहाँ पे जब अकाल खत्म हो जाता है, तब जब लोग यहाँ पे जाते हैं तो पता चलता है कि जो श्वेतांबर हैं नग्न वस्त्र में रहना चाहिए, मतलब नग्न रहना चाहिए इन लोगों को, लेकिन नग्न न रहकर एक तरह से इन्होंने उसका दुरुपयोग किया और वो उन्होंने एक वस्त्र धारण कर लिया। तो बाद में यह समाज बढ़ जाता है, जो श्वेत वस्त्र धारण किए होते हैं उन्हें बोला जाता है श्वेतांबर, और जो बिना कपड़े के रहते हैं, बिना वस्त्र के रहते हैं उन्हें दिगंबर बोला जाता है। तो दिगंबर में महिलाएँ महिलाएँ नहीं आती थी इस वजह से कि भी यहाँ पे नग्न नग्न रहना पड़ेगा, या फिर बहुत सारी चीज़ें थी जो कि हमको यहाँ पर एक तरह से अजीब लगने लगा था उन लोग को। और कभी एक आगे चल के पता चलता है कि श्वेतांबर में एक तरह से औरतें भी शामिल होने लगी। इस बात को याद रखेंगे। तो इसमें पूछा गया है जैनों में दिगंबर और श्वेतांबर अलगाव कब हुआ, तो बताएंगे तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व थी, तो उस समय यह अलगाव हुआ था। चलिए, त्रिरत्न सिद्धांत, सम्यक दर्शन, पहले तो ये याद रखेंगे त्रिरत्न सिद्धांत क्या थे, सम्यक दर्शन, सम्यक चरित्र और सम्यक ज्ञान। जिस धर्म में है वह धर्म क्या है, तो बता देंगे जैन धर्म है भैया, इसी में तो है तीन रत्न का सिद्धांत, है ना। तो जैन धर्म में, जैन धर्म में एक तरह स्यादवाद का उल्लेख मिलता है, इसे इसे हम अनेकांतवाद के नाम से भी जानते हैं, अभी हमने देखा था। इसके तहत एक तरह सांसारिक वस्तु को नाम ना तो पूर्णतः स्वीकार किया गया और ना ही पूर्णतः अस्वीकार किया गया, इस वजह से स्यादवाद बोलते हैं। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ जैन ग्रंथ है? तो भैया ये तो बहुत आसान है, कौन सी ग्रंथ है जैन ग्रंथ है, तो बता देंगे परिशिष्ट वर्णन, पर, परिशिष्ट परिशिष्ट पर्वण, यह हमारा जैन ग्रंथ के अंदर आता है। इस बात को याद रखें, जिससे कि हेमचंद्र की रचना परिशिष्ट पर्वण से पता चला है कि चंद्रगुप्त मौर्य अपने जीवन के अंतिम समय में जैन धर्म को एक तरह से मानने मानने वाला हो गया था। एक तरह से कहा जाता है ना, जब कलिंग का युद्ध समाप्त होता है तो यह एक तरह से जैन धर्म का प्रचार प्रसार में जुट जाते हैं, है ना। तो ये एक तरह से कर्नाटक से लेकर पूरा बिहार, पूरा एशिया, इस तरह से एक तरह से फैलने फैलने फैलाने लगते हैं जैन धर्म को। तो जैन धर्म को ये जब मानने लगे थे तो इसमें इनकी एक तरह से लास्ट में इन्होंने एक तरह से बिना कुछ खाए पिए अपने जान को, अपने मृत्यु मतलब मृत्यु सिधार गए। मतलब ये कहा जाता है कि बिना कुछ खाए पिए इन्होंने एक व्रत धारण किया। उस व्रत के माध्यम से इन्होंने डिसाइड किया कि अब हमें बिना कुछ खाए पिए ही अपना एक तरह से अपने मन से मृत्यु मृत्यु की प्राप्ति होनी है। तो यह कहाँ पर इनकी मृत्यु हुआ बहुत ज़्यादा पूछ लिया जाता है। तो बता देंगे श्रवण बेलगोला, जो ये कर्नाटक में पड़ता है, चंद्रगिरी नामक पहाड़ी पर इन्होंने अपना एक तरह से अपना जीवन का शेष दिन बिताया वहीं पर। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। सूची एक को सूची दो से मिलाना, यहाँ पर भी बहुत अच्छे यह प्रश्न है, फटाफट मिला दीजिए। देखिए जो भद्रबाहु थे, भद्रबाहु का संबंध है यह दिगंबरों के नेता थे। किसके थे भाई? दिगंबर, दिगंबरों के नेता थे, याद रखना है। दिगंबरों के नेता कौन थे? भद्रबाहु थे। और श्वेतांबरों के नेता थे स्थूल स्थूल बाहु थे। आपको यह चीज़ें पता होगी। और मोगली पुत्र घुसाल जो थे भाई, यह महावीर स्वामी के भ्रमण के दौरान छः वर्ष तक उनके साथ ही एक तरह से साथ रहे। और जो देवार्धि क्षमाश्रमण हैं, ये दूसरी जैन सभा के सभापति थे। दूसरी जैन सभा सभापति कब हुआ था? हमने बताया था अभी स्टार्टिंग में ही बताया आपको कब हुआ था, सभी लोग को याद है तो बता दीजिए दो सौ अंठानवे में ईसा पूर्व में। और जो पहली हुआ था वो कब हुआ था? तीन सौ बाईस ईसा पूर्व में हुआ था। यह बात को याद रखेंगे भाई, पहला वाला पाटलिपुत्र में हुआ था। और दूसरा वाला कहाँ पे हुआ था? दूसरा वाला बता देंगे वल्लभी में। चलिए नेक्स्ट, महावीर स्वामी ने जैन धर्म के सिद्धांतों में कौन सा सिद्धांत जोड़ा था भाई? वही तो हमने बताया, इन्होंने ब्रह्मचर्य को जोड़ा था। अच्छा, पहले से चार कौन कौन से थे, कौन बता देगा? पहले से चार कौन कौन से थे इसमें? तो चारों का नाम आप याद रखेंगे। महावीर स्वामी ने पहले याद रखेंगे ब्रह्मचर्य को जोड़ा, जो चार पहले से थे, पहला अहिंसा था, दूसरा सत्य था, सत्य एवं अमृतसा बोला जाता है, और जो तीसरा था असत्य, और एक तरह से चौथा जो था अपरिग्रह। यह चार पहले से थे, यानी कि अहिंसा, सत्य, अस्तेय और अपरिग्रह, यह पहले से था। और इन्होंने पांचवा जोड़ा महावीर स्वामी ने, तो बता देंगे कब जोड़ा इन्होंने, मतलब कि कौन सा जोड़ा, तो बता देंगे ब्रह्मचर्य, ब्रह्मचर्य का पालन करना इन्होंने बताया। अगला चलिए, कौन सा प्राचीन भारतीय ग्रंथ दार्शनिक ग्रंथ माना जाता है? प्राचीन भारतीय ग्रंथ दार्शनिक ग्रंथ के नाम से उपनिषद जाना जाएगा। इसमें राइट आंसर क्या होगा? उपनिषद। और महाभारत को क्या कहते हैं भाई, बता देना। महाभारत को क्या कहते हैं? महाभारत को और एक नाम से जानते हैं, जय संहिता। उसमें जब कम वर्ड थे तो उसे जय संहिता के नाम से जाना जाता था, जब उसमें ज़्यादा वर्डों की संख्या होगी तो महाभारत के नाम से जाना जाता है। जैन साहित्य को कहा जाता है, जैन साहित्य को क्या कहा जाता है? आगम कहा जाता है कि निगम कहा जाता है भाई? आगम। क्या कहा जाता है? जैन साहित्य को आगम के नाम से जाना जाता है। इस बात को याद रखेंगे भाई, यहाँ से प्रश्न बनते हैं। जैन जैन धर्म के अधिकांश ग्रंथ अर्धमागधी भाषा में लिखे गए हैं, यह बात भी याद रखेंगे। अर्धमागधी पूछा जाता है, इस वजह से इसमें बहुत ज़्यादा बाद में चल के विवाद हो जाते हैं, एक तरह से इसको एक तरह से ख़त्म कर दिया जाता है। अब जैन और बौद्ध ये सब मामले भी देख रहे हैं बहुत धीरे धीरे विलुप्त हो गए, पता भी नहीं चलता। हमारे बनारस में थोड़ा बहुत दिख जाते हैं, है ना। जो आपके कह लीजिए कि जो यहाँ पर एक तरह से हमारे जो सारनाथ है वहाँ पर देखने को ज़्यादा मिल जाते हैं श्वेत वस्त्र धारण करने वाले और पीले वस्त्र वाले। तो महावीर स्वामी ने अपना उपदेश प्राकृतिक भाषा में दिया था, इस बात को याद रखेंगे। जो महावीर जो यह था जैन साहित्य था वो तो हमारा किसमें लिखा गया था, तो बता देंगे यह हमारा अधिकांश अर्धमागधी भाषा में लिखा गया था। लेकिन जो महावीर स्वामी थे अपना जो उपदेश दिए थे यह प्राकृतिक भाषा में दिए थे, प्राकृत प्राकृत भाषा में। जैन धर्म में गुरु का तीर्थंकर एक तरह से कहा जाता है गुरु का तीर्थंकर कहा गया जैन धर्म में, जो हमारे महावीर स्वामी हैं उन्हें गुरु का तीर्थंकर मान लिया गया। इस बात को कहते हैं जैन धर्म में चौबीस गुरु हुए। कितने भाई? चौबीस गुरु हुए। जितने गुरु थे जैसे कि महावीर स्वामी हो गए, ऋषभदेव हो गए, पारसनाथ हो गए, अजीतनाथ, इन सबको गुरु मान लिया गया इस तरह से। चलिए नेक्स्ट, महावीर किस वंश के थे? भाई हमने बताया लिच्छवी वंश के थे। ये किस वंश के थे? लिच्छवी। देखिए थोड़ा सा लिख लीजिएगा, लिच्छवी सही से लिख लीजिएगा, लिच्छवी, लिच्छवी लिख लीजिएगा, ये लिच्छवी वंश के थे। महावीर की माता का नाम त्रिशला था, त्रिशला लिच्छवी। तो ये लिच्छवी कुल के थे, इस वजह से आप याद रखेंगे। और एक तरह से कुल के इन्हें प्रमुख चेटक की बहन थी, जो लिच्छवी थी, जो त्रिशला थी वह लिच्छवी कुल की चेतक की बहन थी, इनकी हाँ ना माता, याद रखेंगे। अगर बात करेंगे महावीर घ्यात्रिक कुल से संबंधित थे। महावीर जो थे ये घ्यात्रिक कुल से संबंधित थे, लेकिन यह अपनी माता के कुल से जाने गए। महावीरों ने तीस वर्षों, तीस वर्ष की अवस्था में महावीर स्वामी जो थे वह उन्होंने तीस वर्ष की अवस्था में अपने घर को त्याग दिया। इसी तरह बौद्ध में आएंगे तो उनतीस वर्ष के अवस्था में उन्होंने त्यागा था, है ना। तो याद रखेंगे इन्होंने तीस वर्ष की अवस्था में अपने घर त्याग दिया। महावीर को ज्ञान की प्राप्ति जुम्बिक ग्राम के समीप ऋजुपालिका नदी के तट पर होता है, याद रखेंगे मित्र। जिस ज्ञान, जिस जैन ग्रंथ में तीर्थंकरों के जीवन चरित्र हैं उसका नाम क्या है भाई? तो बता दीजिए किस जैन, कौन सा जैन, कौन सा आपका जैन ग्रंथ है, बता देंगे भैया कौन से जैन ग्रंथ है, फटाफट बताइए। कल्पसूत्र मित्र याद रखें, कल्पसूत्र मोस्ट इंपॉर्टेंट भाई। अगला चलते हैं, अगला प्रश्न पे चलते हैं। निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से कौन जैन धर्म का संरक्षक नहीं था? भाई जैन धर्म को कौन अपनाया नहीं था? तो बता देंगे कनिष्क नहीं अपनाया था। और खारवेल हो गया, बिंबिसार हो गया, बिंबिसार और देखिए बिंदुसार, जो बिंबिसार है यह हर्यक वंश का था, याद रखेंगे। और जो बिंदुसार था वो मौर्य वंश का था। और जो चंद्रगुप्त मौर्य हैं, याद रखना है चंद्रगुप्त मौर्य, है ना। फिर इसके बाद चंद्रगुप्त मौर्य के ही बेटा रहते हैं, बेटे रहते हैं बिंदुसार। फिर इसके बाद अशोक आते हैं, यह क्रम चलता है, इस बात को आपको याद रखना है। यही घनानंद यानी नंद वंश का सफाई इन्होंने ही किया था ना, चंद्रगुप्त मौर्य ने ही। आपको पता है चाणक्य ने शपथ लिया था कि जब तक हम घनानंद को गद्दी से नहीं हटा देंगे या अत्याचारी को ख़त्म नहीं कर देंगे तब तक हम बैठेंगे नहीं, अपनी चोटी नहीं बांधेंगे। तो उन्होंने मौर्य यानी चंद्रगुप्त मौर्य को एक तरह से खेलते हुए पाते हैं, तो बाद में इनको एक तरह से राजा बनाने का संकल्प ले लेते हैं और बाद में अपना कूटनीतिक तरीके से, राजनीतिक तरीके से इनको बहुत कुछ सिखाते हैं। सिखाने के बाद इनको राजा बनाते हैं और यह घनानंद को हराते हैं। घनानंद जो कि नंदवंश का सबसे लास्ट शासक था। सबसे पहला अगर बात करें हर्यक वंश था, हर्यक वंश के बाद आता है आ, शिशुनाग वंश। शिशुनाग वंश के बाद आता है शिशुनाग हर्यक वंश, शिशुनाग वंश, और उसके बाद एक और वंश आता है साथ ही, फिर उसके बाद आते हैं नंद वंश। अब नंद वंश के बाद आता है मौर्य वंश, याद रखेंगे मौर्य वंश। इस तरह से पूरा का पूरा सीढ़ी चलता है। जैन धर्म में परम ज्ञान से क्या संदर्भ है? जब जब ज़्यादा ज्ञान हो जाता था तो उसे कैवल्य की प्राप्ति कहा करते थे। इस बात को याद रखना है, आपसे पूछा गया है। ये सारे के सारे प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। अब अगला हम आते हैं नेक्स्ट चैप्टर पर आएंगे, है ना। तो इस तरह आपका रिवीजन चलता चलेगा। अब बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं, हर एक चैप्टर इस तरह कवर करेंगे क्वेश्चन के माध्यम से, बहुत मज़ा आ जाएगा। अच्छा बताइए, पार्श्वनाथ का पूछा जाए जो तेईसवें तीर्थंकर थे, इनका एक तरह से प्रतीक क्या था? तो बताएंगे सर्प था। जो पार्श्वनाथ थे इनका जो प्रतीक चिन्ह था वह सर्प माना गया है। आदिनाथ का क्या था? वृषभ था। महावीर का सिंह यानी शेर था। शांतिनाथ का हिरण था। इस तरह से कुछ हम हैं। अगले बार जब आएगा आपका, वैसे तो कल एक दो दिन के गैप आता है, मतलब एक दिन हिस्ट्री, एक दिन पॉलिटी, एक दिन ज्योग्राफी, तो इस तरह आता है। तो आप इसको फॉलो कर लीजिए, जिससे कि आपका सारी चीज़ें एकदम बिल्कुल सॉलिड हो जाएंगी। धन्यवाद। शेयर करिएगा अगर अच्छा लगेगा और डेली फॉलो करिए, बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिए, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।